अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? गाइस होपफुली आप लोग फ़ाइन होंगे, तो मैं भी फ़ाइन। What a coincidence, मेरी नकल तो करनी होती है आप लोगों ने। चलें एनीवे, आपको पता है सबसे पहले मैं क्या कहूँगा, जो वेरी फर्स्ट टाइम देख रहे हैं वो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें और ऑल नोटिफिकेशंस पे क्लिक कर दें ताकि आपको इससे आगे आने वाले सारे लेक्चर्स की नोटिफिकेशंस मिलती रहें। और जो, जो पहले से वॉच करते हैं उन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, कर दें यार सब्सक्राइब। और कितनी दफ़ा आप लेक्चर सब्सक्रिप्शन के बगैर देखेंगे, तो आप भी सब्सक्राइब कर दें और एडवांस में थैंक यू सो मच। चलें हम अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं। आज हम फर्स्ट ईयर का एक टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं। तो इससे पहले हमने लिक्विड क्रिस्टल्स पढ़ा था, फिर हमने उसके बाद एमॉर्फस एंड crystalline solids के बारे में पढ़ा था। अब जो इससे नेक्स्ट आर्टिकल आपकी बुक में आता है वो प्रॉपर्टीज़ ऑफ crystalline solids हैं। तो आधी प्रॉपर्टीज़ हम इस लेक्चर में पढ़ लेते हैं, आधी प्रॉपर्टीज़ हम इससे अगले लेक्चर में पढ़ लेते हैं। तो let's start. Properties of crystalline solid. जो वेरी फर्स्ट प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टी है दैट इज थ्री डायमेंशनल स्पेस, मतलब इनकी जो ज्योमेट्रिकल शेप है। तो हम ये कहेंगे कि इसके अंदर जो एटम्स होते हैं, ये हम कल crystalline solids की डेफिनेशन में भी पढ़ चुके हुए हैं कि जो एटम्स होते हैं वो थ्री डायमेंशनल अरेंजमेंट शो करते हैं। लो जी, थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर, इनकी थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर होती है। थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर कैसे की होती है, ये मैंने लास्ट लेक्चर में आपको ड्रॉ करके भी दिखाई थी, for the sake of comprehension मैं यहाँ भी ड्रॉ कर दूंगा। दूसरी बात, इनका ये थ्री डायमेंशनल पैटर्न होता है एक्स वाई जी डायरेक्शन में पार्टिकल्स जुड़े होते हैं। अच्छा, उसके बाद हम इससे अगली बात करें तो इनकी ये जो थ्री डायमेंशनल अरेंजमेंट होती है ये रिकरिंग स्ट्रक्चर होती है। रिकरिंग, रिकरिंग का वर्ड यूज़ हुआ हुआ है आपकी बुक में। रिकरिंग, रिकरिंग होता है बार बार रिपीट होने वाला। थ्री डायमेंशनल अरेंज, एक यूनिट सेल आएगा, फिर दूसरा आएगा, फिर तीसरा आएगा, फिर चौथा आएगा। और यूनिट सेल क्या होते हैं ये भी आने वाले दिनों में लेक्चर आने वाले हैं। तो मतलब एक ही स्ट्रक्चर बार बार रिपीट हो रही होती है, तो रिकरिंग का मतलब है रिपीट होने वाली। अच्छा, तीसरी बात जो है ना, ये करेक्टरिस्टिक होती है इसकी, ये इनकी करेक्टरिस्टिक्स होती हैं। इवन हम इनको करेक्टरिस्टिक का मतलब क्या है कि जब हम इसको ग्राइंड कर दें, पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट कर दें, तो भी इनका करेक्टरिस्टिक थ्री डायमेंशनल पैटर्न जो होता है वो ख़त्म नहीं होता। तो हम कहते हैं कि थ्री डायमेंशनल पैटर्न जो होता है, three dimensional pattern, pattern remains characteristic, remains characteristic Even it is ground to a fine powder, fine powder मतलब हम इसको बारीक पाउडर की सूरत में भी कन्वर्ट कर देंगे ना, तो इसकी थ्री डायमेंशनल अरेंजमेंट जो होती है वो ख़त्म नहीं होती। अब ये वाली जो सारी बातें हैं इनको आपने अगर अच्छी तरह पढ़ लिया है तो दैट्स फाइन, इनको रट्टा मारने की ज़रूरत नहीं है, जो कि पाकिस्तानी स्टूडेंट्स का फेवरेट हॉबी है, रट्टा मार, वाह जी वाह, रट्टे लगाने में तो आप लोग एक्सपर्ट हैं। अच्छा खैर, रट्टा नहीं लगाया करें यार, चीज़ों को समझा करें और समझ के पढ़ा करें। अब ये करेक्टरिस्टिक है, ये फाइन पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट कर दें तो ये अपना थ्री डायमेंशनल पैटर्न चेंज नहीं करती, लेकिन अगर हम इसको फ्यूज़ कर दें, मेल्ट कर दें, या हम इसको वाटर के अंदर डिज़ोल्व कर दें, तो ऐसी सूरत में इनकी थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर ब्रेक हो जाती है, ये आयंस में कन्वर्ट हो जाते हैं। अच्छा, अब थ्री डायमेंशनल पैटर्न मैंने लास्ट लेक्चर में भी बताया था, मैं इस लेक्चर में भी बता देता हूँ, एक क्यूबिक यूनिट सेल ड्रॉ करके आपको, और वो आप देख लें ये यूनिट सेल कैसे ड्रॉ करना है। इसको एक्स एक्सिस में ग्रो करेंगे तो ये आ जाएगा, इसको जब वाई एक्सिस में ग्रो करेंगे तो यहाँ पर एक पार्टिकल आ जाएगा, जब इसको भी एक्स एक्सिस में ग्रो करेंगे तो ये पार्टिकल आ जाएगा, लुक एट दिस, ये पार्टिकल आ गया। अब इसको वाई डायरेक्शन में ग्रो करेंगे तो यहाँ पार्टिकल आ जाएगा। अब मैंने जेड डायरेक्शन में किसी को भी ग्रो नहीं किया, आप इन सबको जी डायरेक्शन में ग्रो करें, ये इसकी जी डायरेक्शन आ गई, ये इसकी जी डायरेक्शन आ गई, इसकी बात करें तो ये इसकी जी डायरेक्शन आ जाती है। चलें इसको इधर ग्रो कर दें, इसको जी में ग्रो करेंगे तो ये आ जाती है, ये जेड डायरेक्शन में सबकी ग्रोथ होगी। अब इसकी एक्स में ग्रोथ करेंगे तो ये इसके साथ मिल जाएगा, इसकी एक्स में ग्रोथ करेंगे तो ये इसके साथ मिल जाएगा, इसकी वाई में ग्रोथ करेंगे तो इसके साथ मिल जाएगा, इसकी वाई में ग्रोथ करेंगे तो ये इसके साथ मिल जाएगा। तो अब ये एक थ्री डायमेंशनल पैटर्न जो है एक क्रिस्टल का शो हो गया, ये एक क्यूबिक क्रिस्टल का मैंने एक सेल ड्रॉ किया, तो ये थ्री डायमेंशनल पैटर्न इसमें रहेगा फॉरएवर। आगे चल के इसको मैं थोड़ा सा और एक्सप्लेन करूँगा, ये यूनिट सेल जब आएगा टॉपिक, या आगे सॉलिड का पोर्शन जो हमने सारा पढ़ना उसमें बार बार यही रिपीट होंगी चीज़ें। अच्छा खैर, अब हम चलते हैं इसकी सेकंड प्रॉपर्टी की तरफ जो कि आती है मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट्स। अब मेल्टिंग पॉइंट्स की बात कर लें, मेल्टिंग पॉइंट्स, मेल्टिंग पॉइंट्स। अच्छा स्टूडेंट्स, अब देखें मेल्टिंग पॉइंट्स की जब हम बात करते हैं, मेल्टिंग पॉइंट होता क्या, ये तो आपने पहले पढ़ा हुआ, नाइन्थ क्लास है, पर अब रट्टे मारते आ रहे हैं कि ये वो टेम्परेचर होता है जहाँ पर जो कोई सॉलिड होता है वो लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। अच्छा, मेल्टिंग पॉइंट जो होते हैं ना, इनके शार्प होते हैं, sharp melting point. Look at this, मैं लिखता हूँ शार्प मेल्टिंग पॉइंट्स ये शो करते हैं जो crystalline solids होते हैं, शार्प मेल्टिंग पॉइंट।
पॉइंट्स। अब पता नहीं ये शार्प के एंड पे ई आता है कि नहीं आता, आप लोग इसको खुद ही देख लें, आई थिंक सो नहीं आता। अच्छा, अब शार्प मेल्टिंग पॉइंट क्या होते हैं? तो बच्चों अब ये बड़ी मज़े की बात बताने लगा हूँ आपको। शार्प मेल्टिंग पॉइंट देखें, आम तौर पे जब किसी चीज़ को मेल्ट करते हैं तो वहाँ पर दो पॉसिबिलिटीज़ होती हैं। किसी crystalline solid को मेल्ट करेंगे ना, उसका मेल्टिंग पॉइंट जब आएगा तो वो मेल्ट होना शुरू हो जाएगा। लो जी, जितनी देर तक वो मेल्ट होता रहेगा उतनी देर तक उसका जो टेम्परेचर है वो उस टेम्परेचर से इंक्रीज़ नहीं करेगा, आप हीट करते जाएं। जब वो पूरा मेल्ट हो जाएगा फिर टेम्परेचर बढ़ेगा। तो ये होता है शार्प मेल्टिंग पॉइंट। मैं आपको सिंपल सी एग्जांपल देता हूँ सोडियम क्लोराइड की। सोडियम क्लोराइड का मेल्टिंग पॉइंट 801 डिग्री सेंटीग्रेड है। 800 डिग्री सेंटीग्रेड तक सोडियम की क्लोराइड की जो स्ट्रक्चर है उसको कुछ भी नहीं होगा, वह ढीठ बना रहेगा। आप हीट करते जाएंगे, सोडियम क्लोराइड आपको दंदियाँ निकाल निकाल के दिखा रहा है, वो मेल्ट ही नहीं हो रहा। जैसे ही टेम्परेचर 801 डिग्री होगा तो जो सोडियम क्लोराइड है वो मेल्ट होना शुरू हो जाएगा, वो मेल्ट होना शुरू हो जाएगा। 801 डिग्री पे आप उसको हीट करते जाएं, जब तक सोडियम क्लोराइड पूरे का पूरा मेल्ट नहीं हो जाता, 802 डिग्री नहीं आएगा। तो ये होता है शार्प मेल्टिंग पॉइंट कि जब एक, एक, एक पर्टिकुलर वैल्यू, अब जो शार्प नहीं होते उसमें रेंज आ जाती है। रेंज आ जाती है मतलब कोई भी सब्सटेंस वो एक, एक टेम्परेचर पे मेल्ट होना शुरू होता है, दूसरे टेम्परेचर तक मेल्ट होता चला जाता है, मतलब मेल्ट होते होते टेम्परेचर बढ़ जाता है। कोई भी एक सब्सटेंस ले लेते हैं, मेरे जहन में इस टाइम पे कुछ भी नहीं है, तो नेफ्थलीन की बात कर लें। नेफ्थलीन की बात करते हैं, 80 डिग्री सेंटीग्रेड, 81 आई थिंक उसका होता है मेल्टिंग बॉइलिंग पॉइंट। 81 पे मेल्ट होना शुरू हो जाएगा, आप हीट करते जाएं, मेल्ट होते होते टेम्परेचर 90 पे चला जाएगा। तो इसमें रेंज आ गई ना, तो ये शार्प नहीं है। तो गाइज सिंपल सी बात है, इनके जो मेल्टिंग पॉइंट्स होते हैं वो शार्प होते हैं। अब हम तीसरे पॉइंट की तरफ चलते हैं। तीसरा पॉइंट क्वाइट इंटरेस्टिंग है। तीसरा पॉइंट इसका, तीसरी property, that is cleavage planes. Class melting point में भी याद करने वाला कुछ नहीं है। Cleavage planes, तो बच्चों ये है बड़ा important short question, define cleavage planes. Define cleavage planes. I think ये लाइट रिफ्लेक्शन की वजह से शायद नजर ना आए, तो cleavage planes को डिफाइन करें, it is a short question. तो बच्चों क्लेवेज, ये वर्ड निकला है क्लीव से। क्लीव का मतलब होता है ब्रेक हो जाना, टूट फूट जाना। तो जी अब देखें cleavage plane, किसी क्रिस्टल के अंदर ऐसे प्लेन्स होते हैं जहां से वो क्रिस्टल साहबा टूटेगी।
अब उसको कहते हैं cleavage planes. अब मैं इसको डेली लाइफ में एक मज़े की एग्जांपल देता हूँ, खाने पीने वाली एग्जांपल तो मज़े की होती हैं, बहुत मज़ा आता है। आप लोग जो है डेयरी मिल्क तो खाते होंगे, मुझे तो बहुत पसंद है। हाँ जी खाते हैं आप? जी बिल्कुल। अब डेयरी मिल्क के दरमियान में पेचेस बने होते हैं, वो उसके cleavage planes हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि डेयरी मिल्क जो है वो एग्जाम्पल है ये crystalline solid की। और जनाब डेयरी मिल्क के जो पैचेस बने हुए हैं वो पैचेस cleavage planes हैं, लेकिन हम उसको रिलेट इस एग्ज-, इसकी एग्जांपल में नहीं दे सकते। अब देखें इस तरह किटकैट चॉकलेट, मीठी मीठी एग्जांपल दे रहा हूँ, तो जो किटकैट चॉकलेट है उसके भी जो प्लेन्स बने होते हैं वहाँ से वो टूटेगी। इसी तरह से हम बात करते हैं सॉलिड्स के अंदर, crystalline solids के अंदर ऐसे सरफेसेस, ऐसे प्लेन्स जहाँ से क्रिस्टल टूटती है उसको हम cleavage planes का नाम देते हैं। तो इसको हम कहते हैं जी जो crystalline solids होते हैं उनके अंदर cleavage planes होते हैं, तो हम कह सकते हैं surfaces through which the crystal usually breaks, crystal usually breaks. लो जनाब, अब ये शॉर्ट क्वेश्चन है, इसके नीचे जो बुक में आपकी टेक्स्ट बुक में जो लाइंस लिखी हुई हैं, तीन चार लाइंस, वही आपने लिखनी है। तो क्लास हम इसकी चौथी प्रॉपर्टी की तरफ चलते हैं, वो है anisotropy. Most important short question, anisotropy, anisotropy. तो व्यूअर्स बहुत इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है। इसके पूछे जाने के कोई दो स्टाइल हैं। एक तो सीधा सीधा पूछेगा what is anisotropy, I want to say what is anisotropy, what is meant by anisotropy, give an example. ये तो सिंपल हो गया क्वेश्चन, ये तो आपको समझ आ जाएगा जी आपने क्या लिखना है। लेकिन समटाइम्स ये क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा के भी पूछ लिया जाता है, उधर से एग्जामिनर क्वेश्चन घुमाता है, इधर से आपका दिमाग घूम जाता है और आप लोग कन के ऊपर हो जाते हैं, fuse, I mean to say confuse हो जाते हैं और आप लोग सब कुछ ही भूल जाते हैं कि आपने इसमें क्या याद किया था और क्या लिखना था। तो क्वेश्चन इज, ग्रेफाइट जो है, graphite shows anisotropic behavior, anisotropic behavior, इतनी स्टेटमेंट लिखता है और आगे वो लिखता है justify the statement, justify the statement. अब आधी दुनिया को तो जस्टिफाई का मतलब ही पता नहीं होता क्योंकि सानू तलीम दी कमी है ना। और जनाब जस्टिफाई करने का मतलब होता है दलील दें इस पॉइंट के हक में, ये जो लाइन लिखी गई है इस लाइन के हक में आप कोई दलील दें कि ग्रेफाइट एनाइसोट्रॉपिक बिहेवियर शो करता है। चलो जी, इसमें पहले तो आप ग्रेफाइट के, आप सबसे पहले तो एनाइसोट्रॉपिक बिहेवियर की डेफिनेशन लिखेंगे। देखें, जो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ है ना उनके साथ एनाइसोट्रॉपिक बिहेवियर रिलेटेड होता है। अब फिजिकल प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं इन्ना तो पता है ना तुहानू, नहीं तो फिर गूगल ते सर्च कर लो जाके। फिजिकल प्रॉपर्टी, चलो यार यार थोड़ा सा बता ही देता हूँ, क्या याद करोगे आप लोग। जो रिवर्सिबल प्रॉपर्टीज़ होती हैं वो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ होती हैं, जिसके अंदर बॉन्ड का बनना या ब्रेक होना इन्वॉल्व नहीं होता, वो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ होती हैं। जैसा कि आइस का वाटर में कन्वर्ट होना, वाटर का जो है वो वेपर्स में कन्वर्ट होना, वेपर्स का फिर से वाटर और वाटर का फिर से आइस में कन्वर्ट हो जाना टेम्परेचर चेंज करने से। अच्छा, तो व्यूअर्स अब फिजिकल प्रॉपर्टीज़ चेंज होती हैं डायरेक्शन चेंज होने से। लेट्स सपोज मेरा ये हाथ है, मैंने अपना हाथ धूप में रख दिया ऐसे, बड़ी गर्मी लगेगी, अब तो गर्मी होगी काफ़ी सारी। मैंने अपना हाथ धूप में रख दिया, इसका शेडो बनेगा। अगर मैंने अपना हाथ इस व्यू में रखा है तो उसका शेडो कुछ और बनेगा, मैंने इसकी डायरेक्शन चेंज कर दी तो इसका शेडो कुछ और बनेगा। तो शेडो कास्टिंग जो है वो फिजिकल प्रॉपर्टी है। तो जब मैंने हाथ की डायरेक्शन चेंज की तो शेडो की स्ट्रक्चर भी चेंज हो गई, तो ये फिजिकल प्रॉपर्टी है, तो पाइन फिजिकल प्रॉपर्टी चेंज हो गई है। अब जब फिजिकल प्रॉपर्टीज़ किसी भी सब्सटेंस की डायरेक्शन चेंज करने से चेंज हो जाएं, हम कहते हैं कि इस सब्सटेंस के अंदर Anisotropy है। तो same is the case with the crystalline solids. कहते हैं crystalline solids की जब डायरेक्शन चेंज करें तो उसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज चेंज हो जाती हैं। This kind of behaviour is called anisotropic behaviour. मैं हिंट लिख देता हूँ, डेफिनेशन आप बुक से ही करेंगे। तो गाइज डेफिनेशन इसकी बनती, सबसे पहले इसके आंसर में आप डेफिनेशन ही लिखेंगे। हम लिखेंगे change of physical properties, change of physical properties, properties by changing direction, by changing direction. Direction change करने से फिजिकल प्रॉपर्टीज चेंज हो जाती हैं solids की। तो व्यूअर्स इसको हम कहते हैं Anisotropy और इस बिहेवियर को एनाइसोट्रॉपिक बिहेवियर कहते हैं, जबकि ये फिनोमेना Anisotropy होता है। तो व्यूअर्स अब कुछ फिजिकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में भी मैं आपको बता दूं कि फिजिकल प्रॉपर्टीज़ कौन-कौन सी होती हैं जो इसके साथ रेलेवेंट हैं। फिजिकल प्रॉपर्टीज़ ये बुक में लिखी हुई हैं, वैसे तो एक दो जो मेरे जहन में है मैं लिख देता हूँ। फिजिकल प्रॉपर्टीज़ आपने आंसर में ये बताना है। फिजिकल प्रॉपर्टी, दो तीन फिजिकल प्रॉपर्टीज़ जो एट द टाइम आपके जहन में आती नाम लिख दें। Simple physical property refractive indices हैं, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, इसका जो प्लूरल है इंडाइसिस, रिफ्रैक्टिव इंडाइसिस, ये एक फिजिकल प्रॉपर्टी है। इसके बाद आप बात करें तो कोएफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन, या आप कह लें थर्मल कंडक्टिविटी कह लें, थर्मल कंडक्टिविटी कह लें, हीट का कंडक्ट होना। तीसरी फिजिकल प्रॉपर्टी आप लिख दें इसके अंदर इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस, इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस।
और thermal of, uh, sorry coefficient of thermal expansion भी लिख सकते हैं। इन्नियाँ काफ़ी नहीं, इस तो बाद नहीं मैं लिखनी है। अब इससे थोड़ा आगे चलते हैं। ऑलरेडी मुझे बेचारे को लिख लिख के फ्रोज़न शोल्डर हुआ पड़ा है, तो पेन करता है यार। चलें एनीवे देखें, अब इसके नीचे आपने देनी है ग्रेफाइट की एग्जाम्पल। तो जनाब हम ग्रेफाइट की एग्जाम्पल दे देते हैं। एग्जाम्पल है इसकी, आप नीचे हेडिंग देंगे एग्जाम्पल की, एग्जाम्पल। तो व्यूवर्स आप इसकी एग्जाम्पल जो देंगे दैट विल बी ग्रेफाइट। अब ग्रेफाइट जो है, ग्रेफाइट इसकी बेस्ट एग्जाम्पल है। तो जी ग्रेफाइट इसकी बेस्ट एग्जाम्पल कैसे है ये भी बताना ही पड़ेगा तुम लोगों को। चलें बता देता हूँ, अब आप इतनी जिद करते हैं तो। अच्छा देखें, ग्रेफाइट इज कंडक्टर। आपको पता है ग्रेफाइट हैज लेयर्ड पैटर्न, इसके अंदर लेयर्ड पैटर्न होता है, layered pattern, graphite has layered pattern. तो व्यूवर्स बड़ी सिंपल सी बात है, अगर हम इलेक्ट्रिसिटी इसकी लेयर्स के पैरेलल अप्लाई करें तो ये कंडक्टर है। Graphite is conductor to the, uh, to parallel conductor parallel to the layers. ये कंडक्टर है parallel to the layers. And viewers non conductor होगा, ये नॉन कंडक्टिंग बिहेवियर शो करेगा to, uh, perpendicular to the layers. अब वो कैसे, वो भी देख लें। मैं डायग्राम बनाता हूँ भाई, टू द लेयर्स, हवा में बातें नहीं करता जनाब, मैं डायग्राम बनाऊंगा यहाँ पे, फिर जस्टिफाई करूँगा अपनी बात को। ग्रेफाइट जो है इसका स्ट्रक्चर देख लें, ये कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर है ग्रेफाइट का। It is having layers, it's having layers, ये लेयर्ड पैटर्न है। आप ये सपोज कर लें, ये जो ब्लैक लाइन से शो करते हैं, ये वैसे आपकी बुक में उसने ब्लैक जो डार्क हैं इसको उसने एटम्स शो किया हुआ है, वाइट, इसको उसने स्पेसेस शो किया, वाइट वाले एटम्स हैं, लेकिन मैं रिवर्स बात करता हूँ। मैं कहता हूँ ये जो डार्क स्पेसेस हैं ये एटम्स हैं और ये जो ब्राइट है ये स्पेसेस हैं इनके दरमियान में। तो जब करंट अप्लाई किया जाता है पैरेलल टू द लेयर्स, तो ये between the layers of the atoms electron pass कर जाते हैं and the conductivity is possible. हम कहते हैं इट इज कंडक्टर, ग्रेफाइट कंडक्टर है जनाब। लेकिन जब हम वही conductivity perpendicular to the layers करवाने की कोशिश करते हैं तो there are no spaces for the conduction of electrons, there is no conductivity, ये नॉन कंडक्टर हो जाता है।
नॉन कंडक्टर हो जाता है। तो जनाब अब ये एग्जाम्पल आपने देनी है, लेकिन ये डायग्राम आपने नहीं बनानी, मैंने समझाने के लिए बना दिया है। बस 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 मेरा थैंक यू ना बोलना, थैंक यू ना बोलना, बस मेरी तारीफें करने ना बैठ जाना। अब अगली बात करते हैं हम। अच्छा देखें, अब इसमें ना आंसर तो आपने ये लिख दिया, उसके बाद आपने इसके अंदर जो आखिरी लाइन में एक बात लिखी है, Anisotropy, अ, या cleavage plane is, uh, anisotropic itself. Cleavage plane जो है वो भी Anisotropy है। अब इसका मतलब क्या है जनाब? इसका मतलब ये है क्लेवेज जो है वो बेसिकली फिजिकल प्रॉपर्टी है। ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਕ੍ਰਿਸਟਲ ਨੂੰ ਥੋੜਾ ਇਧਰੋਂ ਮਾਰੋ ਤੇ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਟੁੱਟੇਗਾ, ਉੱਤੋਂ ਥੋੜਾ ਮਾਰੋ तो किसी ਹੋਰ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਟੁੱਟੇਗਾ। मतलब उसकी डायरेक्शन चेंज करेंगे थोड़ा मारने की, फोर्स लगाने की, तो उसका ब्रेकेज पैटर्न चेंज हो जाएगा। तो जो cleavage planes हैं वो इटसेल्फ जो है एनाइसोट्रॉपिक बिहेवियर शो करते हैं। और आज की फिल्म की जो आखिरी बात है वो है सिमेट्रिकल बिहेवियर, symmetry. Symmetry की बात कर लें जी, इसकी पांचवी प्रॉपर्टी symmetry. Symmetry. तो जनाब जो crystalline solids होते हैं वो सिमेट्रिकल होते हैं, symmetrical crystalline solids are symmetrical, ये सिमेट्रिकल होते हैं, ये सिमेट्रिकल होते हैं। लो जनाब, अब सिमेट्रिकल क्या चीज़ है ये भी मैं आपको बता देता हूँ, बड़ी सिंपल सी बात है। देखें, कोई भी crystalline solid है, आप उसको अपने आई लेवल पे रखें, यूँ सामने रोटेट करते जाएं, देखते जाएं, देखते जाएं, बार बार एक ही जगह के एक ही जैसे कॉर्नर्स, एक ही जैसे एजेस, एक ही जैसी सरफेसेस रिपीट होती हैं और हर तरफ से वो एक जैसा नज़र आता है। तो इस इवन इसको आप 360 डिग्री तक घुमा दें। अब 360 डिग्री तक मतलब क्या है, आप उसको घुमाते जाए, जहाँ से घुमाना शुरू किया था वही एंड आपकी तरफ आ जाए, तो बार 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 एक जैसे एंगल्स, एक जैसी सरफेसेस, एक जैसे एजेस सामने आते हैं। तो हम कहते हैं इस सब्सटेंस के अंदर symmetry है। तो अब कई जो खलीफे हैं, मैंने बच्चों को पढ़ाते हुए किताबों में देखा, उन्होंने काट के लेस देन 360 लिखा होता है। तो लेस देन 360 नहीं, यहाँ 360 ही आना है। अच्छा, तो अब देखें ना, ये मार्कर इसमें symmetry नहीं है, आप इसको ऐसे घुमाते जाएं बार बार बार, ये एक जैसा नज़र नहीं आएगा हर तरफ से, इवन 360 तक घुमा दें। लेकिन इसकी निस्बत एक क्यूबिकल बॉक्स है, उसको मैं जब आई लेवल पे रख के रोटेट करूँगा तो बार बार एक जैसी चीज़ें मेरे सामने आती हैं। या बॉल है, उसको रख के मैं रोटेट करता हूँ तो एक जैसी चीज़ें सामने आती हैं, तो वो सिमेट्रिकल है। अच्छा, symmetry देखते हुए हम तीन symmetry एलिमेंट्स को भी देखते हैं यहाँ पे। One of them is plane of symmetry, axis of symmetry, centre of symmetry. अच्छा, सेंटर ऑफ symmetry तो बिल्कुल लाइक आप कह लें कि सेंटर ऑफ ग्रेविटी है, बिल्कुल किसी भी ऑब्जेक्ट का सेंट्रल पॉइंट। आपकी बुक में इनके नाम लिखे हैं, आपने एक्सप्लेन नहीं करने, मैं जस्ट बता देता हूँ।
अब उसके बाद बात आती है जी एक्सिस ऑफ symmetry. एक्सिस एक सेंट्रल पॉइंट से गुजरता हुआ एक रॉड कह लें जो कि दोनों सरकमफेरेंसेस को मिलाता है, वो उसका एक्सिस होता है जिसके गिर्द वो रोटेट कर रहा होता है ऑब्जेक्ट, उसको कहते हैं एक्सिस ऑफ symmetry. जैसे फैन है सेंट्रल रॉड के गिर्द घूमता है तो वो उसका एक्सिस है। Plane of symmetry, X Y Z plane, किस प्लेन में रोटेट कर रहा है, एक्स प्लेन में रोटेट कर रहा है, वाई प्लेन में, जी प्लेन में, लेकिन ये आपने डिटेल नहीं लिखनी। तो symmetry वैसे कोई इतना इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है भी नहीं। तो आज का जो लेक्चर है उसके अंदर ये जो चंद एक शॉर्ट क्वेश्चंस हैं, एक तो सबसे पहले आपसे पूछा जा सकता है cleavage planes की डेफिनेशन, एक आपसे पूछा जा सकता है जी एनाइसोट्रॉपिक बिहेवियर क्या होता है। तो ये दो मेजर शॉर्ट क्वेश्चंस हैं जो आज के आपके सिलेबस में, आज के आपके लेक्चर में है। बाकी ये है कि ये सारा ओवरऑल कॉन्सेप्ट लेना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये वाली सारी टर्म्स जो हैं आगे इस चैप्टर में काफ़ी जगहों पर रिपीट होती हैं, तो फिर स्टूडेंट्स को समझ नहीं आती। तो व्यूवर्स, अब यहाँ पर हम इसको स्टॉप करते हैं। आप लोगों ने ऐसे नहीं जाना, पहले आप लोग इसको सब्सक्राइब करें जो वेरी फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, ऑल नोटिफिकेशंस पे क्लिक करें और फाइनली अपना ख्याल रखें, मेरे लिए दुआएं करें। बाकी थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।